As a career driven man I hate it जब मैं अपने फ्यूचर लाइफस्टाइल पे research कर रहा होता हूँ और मुझे रोक दे एक एड जिसे मैं ध्यान से देखता हूँ, क्योंकि अगर कोई चीज़ मेरे टाइम वेस्ट करने में अड़चन ला रही है it better be worth my time. In ads में होता है एक आदमी एक कैमरे के सामने, वो कहता है ध्यान से सुनो, लिसन केयरफुली, मैं तुम्हारे सारे प्रॉब्लम सॉल्व कर दूंगा, आगे जो मैं कहने वाला हूँ वो बहुत जरूरी है, ध्यान से सुनो। एट this point मैं सुनना तो छोड़ चुका हूँ, but I am still glad कि इसने ऐसा बोला। सुनना छोड़ चुका हूँ क्योंकि पहले मेरी सुनता तब मैं बनता good listener, but I am still glad क्योंकि ध्यान से सुनने की जरूरत तो है, वरना सुनाई तो कुछ देगा नहीं, क्योंकि बैकग्राउंड में बज रहा है जोरों जोरों से motivating me to click off this video music. पर फिर भी पूरा ऐड देखने के बाद एक चीज के बारे में पता चलता है, इस आदमी का पेड कोर्स। इस कोर्स में सिखाते क्या है तो क्लियर नहीं हो पाता इस ऐड से, पर एक बात ज़रूर क्लियर हो जाती है कि इस कोर्स को लेने के बाद घर के हर एक ड्रॉर में से हीरे के खान के कागजात तो निकलेंगे ही निकलेंगे। एक बार तो मैं ये भी सोच के खुश हो गया था कि चलो एड्स तो पर्सनलाइज्ड होते हैं और वो भी पैसे कमाने के आ रहे हैं। <laughs> पर फिर मैंने सोचा कि बहन चोद, एड्स तो पर्सनलाइज्ड होते हैं और वो भी पैसे कमाने को बोल रहे हैं, पर रियलिटी तो ये है कि आपकी अलेक्सा अगर पड़ोसी के टीवी पे पैसा शब्द भी सुन ले तो भी आपके घर के हर मोबाइल, कंप्यूटर, फ्रिज और माइक्रोवेव में चलने लगेंगे ये ad. But how did we get here? Let's look at the bigger picture. मुझे जिंदगी में कुछ करना है। मैं आज तक अपने कमरे के आईने के बाहर ऐसे किसी इंसान से नहीं मिला जो ऐसा नहीं कहता। कुछ लोग इस थॉट को एक्शन में कन्वर्ट करते हैं तो कुछ लोग पर्सनालिटी में। अब थॉट्स तो अपेरेंटली इंसानों को दिन में 6200 आते हैं, पर याद तो तीन चार ही रहते हैं। और क्योंकि इंसान एक ढीठ प्रजाति है, पता है उन थॉट्स को क्या कहते हैं जिनके साथ कोई डर अटैच ना हो? पता है? पता है? बता देता मैं खुद, लेकिन मैं भूल गया। अब जिंदगी में कुछ करना है ये थॉट याद रहता है क्योंकि इसके पीछे एक डर छुपा है कि अगर मैं कुछ नहीं कर पाया तो क्या होगा। नॉर्मल है ऐसा सोचना कि अगर आपने जिंदगी में कुछ नहीं किया तो आपके घर वाले आपको घर से निकाल देंगे और उसके बाद आप हर रात रेलवे स्टेशन पे सोएंगे। पर ऐसा होना तो मुश्किल है ना यार, स्पेशली अगर आपका घर रेलवे स्टेशन से दूर हो तो। अब 27 किलोमीटर पैदल चल के थोड़ी जाओगे सोने। रियलिस्टिक तो यही है ना कि घर के पास वाली पार्क में गली के कुत्तों को रजाई बनाकर सो जाओ। बट एनीवेज डर के भी लेवल्स होते हैं, पर ये डर है सबसे ज्यादा बड़ा, और समय और टेक्नोलॉजी ने दिया है इस डर को और भी ज्यादा बढ़ावा। लास्ट कुछ सालों ने तो पूरी दुनिया का सिस्टम ही चेंज कर दिया है। ज्यादातर स्कूल, कॉलेज और एग्जाम ऑनलाइन होने लगे थे, जिसकी वजह से क्लास के टॉपर से ज्यादा मार्क्स स्कूल के बाहर गांजा बेचने वाले पेडलर के आने लगे। कभी कभी मैं सोचता हूँ काश मेरे साथ ऐसा होता स्कूल के टाइम पे, पर फिर मैं सोचता हूँ कि अच्छा हुआ नहीं हुआ, क्योंकि अपने बाप के घर पे बैठ के अपने बाप के घर की बोतल से, अपने बाप के घर के नल से भरी हुई पानी पीने के लिए अगर मुझे गैर टीचर की परमिशन लेनी पड़ती तो या तो मैं डिप्रेशन में होता या फिर जुवेनाइल डिटेंशन में। बट एनीवेज, क्योंकि सिस्टम हिल चुका है, अब वो टॉपर्स जो 80% से कम लाने वाले लोगों के साथ अनटचेबिलिटी प्रैक्टिस करते थे, इंस्टाग्राम पे उन्हीं लोगों से दो बार स्क्रीन टैप करवाने के लिए दिन भर नाच रहे हैं। मैंने देख रखा है हर वो टॉपर जो इंस्टाग्राम पे रील्स बनाता है कहाँ जाकर रिकॉर्ड करता है उन्हें। एक दिन पहुंच जाऊंगा सुबह सुबह भाड़े की गाड़ी लेकर वहां पर और स्पार्क कर दूंगा ये कॉन्वर्सेशन। अरे ब्रो तू यहाँ पर, भाई काम पे जा रहा है क्या? भाई मैं ड्रॉप कर देता हूँ ना भाई, मैं भी उसी तरफ जा रहा हूँ। अबे तुझे कैसे पता मैं किस तरफ जा रहा हूँ? तू किस तरफ जा रहा है? अरे मैं तो ईस्ट की तरफ जा रहा हूँ ब्रो। वैसे भी मैंने अज्यूम कर लिया तेरा ऑफिस तो वहीं पड़ता होगा ना, तेरह हजार किलोमीटर दूर सिलिकॉन वैली में, दल्ले साले। एनीवेज, ये तो ह्यूमन टेंडेंसी होती है अपने आप की सिचुएशन किसी और के साथ कंपेयर करने की, और इस टेंडेंसी ने समय के साथ साथ कर दिया है इंसान का जीवन और ज्यादा खराब। पीछे रह जाने का डर हर इंसान को होता है, पर यह डर पीछे रहने से नहीं होता। थिंक अबाउट it, पीछे रहने में अगर कोई प्रॉब्लम है तो वो ये कि बाकी लोग आगे बढ़ गए। अब पहले के टाइम पे जीना आसान था। कॉलेज के तुम्हारे क्लासमेट सब जिंदगी में क्या कर रहे हैं ये पता करने का कोई पॉसिबल वे तो था नहीं। चालीस साल बाद रीयूनियन में मिलते, वहां अगर जाके पता चला कि तुम किसी से आगे हो तो ऑल वेल एंड गुड, और अगर पता चला कि तुम किसी से पीछे हो तो भी क्या फर्क पड़ता है, दस बीस साल में तो वैसे भी मरना है। पर अब ऐसा कहाँ है। अब तो वो इंसान जिससे तुम एक दो बार ही मिले हो जिंदगी में, उनकी भी रोज स्टोरी पर breakfast, lunch, graduation, job, marriage देखकर लगता होगा कि लोग कितना सब कुछ देख रहे हैं, और मैं अकेला हूं क्या जिसने सुबह से आज सिर्फ अपने कमरे में बैठकर अपने फोन के बंद स्क्रीन पे अपने चेहरे की मायूसी देखी है। पर इसी प्रेशर के चलते ऐसा हो चुका है कि अगर कोई इंसान आपके पास आए और आपके सामने ये अपॉर्चुनिटी प्रेजेंट करे, ये कहे कि आपको जो जो चीजें चाहिए वो पाने का एक रास्ता वो आपको दिखा सकता है, ऐसा रास्ता जो बाकी लोगों को नहीं पता, and to top that off ये भी कह दे कि ये रास्ता रोज रोज खुला नहीं रहेगा, ये सिर्फ वीकेंड और वीकडेज पर ही खुला रहेगा, तो शायद वो रास्ता जानने के लिए लोग पैसा देना कंसिडर कर भी ले। पर असल में इस रास्ते की सिर्फ दो दिक्कतें हैं, एक छोटी एक बड़ी। छोटी ये कि ये रास्ता असल में जाती है खाई तक है जहां पर आपके पैसे गिर जाएंगे, और बड़ी ये कि ये रास्ता असल में ये इंसान हर इंसान को दिखा रहा है। चलो ये तो हो गए वो लोग जो आपको पैसे लेकर रास्ता दिखा रहे हैं। अब फ्री वाले रास्तों की बात करते हैं। देखो, हर इंसान को पता है कि समय कीमती है और उन्हें करना है काम। इसी थॉट के चक्कर में एंटरटेनमेंट कंज्यूम करते हुए इंसान को होता है गिल्ट। अब इस गिल्ट को अपने दिमाग में रखते हुए इंसान, जो कि इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन है, ने इन्वेंट करा इंफोटेनमेंट। देखो, इंफोटेनमेंट रैट पॉइजन की तरह होता है। Not only is it poison, अगर ये तुम पे काम कर रहा है यू आर आल्सो रैट। यह है बेसिकली एंटरटेनमेंट जहां पे तुम्हें यह लगता है कि तुम कुछ सीख रहे हो, ताकि बेसिकली तुम्हारा उस पर टाइम वेस्ट करने से गिल्ट कम हो। बट जस्ट बिकॉज तुम कुछ सीख रहे हो का मतलब ये नहीं है कि it's worth your time always. सीख तो पत्थर पे सर भिड़ाकर भी मिल जाएगी कि ये वापस नहीं करना है, पर वो सीखने के लिए आधा बाल्टी खून बहाने के अलावा भी तो तरीके थे ना। हो सकता है एक आध बार ऐसी चीजें कंज्यूम करते वक्त तुम सच में कुछ सीख लो, बट ज्यादातर तुम्हें ऐसी बातें बताएंगे जो तुम्हें शायद ऑलरेडी पता था, बस वो रिफ्रेश कर देंगे। देखो, मैं आज तुम्हें बताता हूं कि काम कैसे करते हैं, ठीक है। पहली चीज तो नींद से उठते ही अपनी आंखें खोलो। अब अगर तुम्हें काम करना है ना, अपना फोन साइड रख दो। देखो, तुम अगर फोन पे रहोगे ना तो तुम काम नहीं कर सकते। भाग्य खुल गए मेरे जो पता चल गया, वरना तो शायद सारी जिंदगी वक्त बर्बाद करने के बाद यही सोचता मैं कि बहन चोद मेरे साउथ बॉम्बे का विला बन क्यों नहीं रहा, मेरे ख्याली ईंट कम है या मेरे ख्याली सीमेंट में मैंने पानी ज्यादा मिला दिया है। कांट बिलीव ये वीडियो इंटरनेट पे फ्री में अवेलेबल है यार, इसको देखने के लिए तो बहन चोद मैं कम से कम तीन सौ रुपए लूंगा। अगर मुझे ऐसे कंटेंट से ज्यादा नफरत किसी चीज से है तो वो है इसे कंज्यूम करने वाले लोग। सेल्फ इंप्रूवमेंट लोग जैसे ही करना शुरू करते हैं उसके बाद उसके बारे में अपना मुंह बंद नहीं करते। It's called self improvement for a reason, keep that shit to yourself.
एक चार दिन जिम गया हुआ लड़का चार कदम चलने में एक हवाई जहाज से ज्यादा फैलता है। उतने कपड़े उसके अलमारी में नहीं होते जितने वो हर वक्त उतारने के लिए रेडी रहता है। और अगर कुछ कह दो इस बारे में तो तुरंत चालू हो जाता है कि ब्रो हमने तो मेहनत की है और अगर हमारी कोई चीज़ अच्छी हो तो हम क्यों ना शो ऑफ करें bro, just tell me, like keep it real bro. Gender की वजह से बच गया, वरना जैसी तेरी हरकतें हैं तेरे ही पोस्ट पे तेरा ही पहला comment होता रंडी वाला। जब लड़के छह दिन जिम जाने के बाद ही इतना न्यूट्रिशन समझ लेते हैं कि ऐसा डाइट बना दे जिससे एक कोमा का मरीज एक हफ्ते में ओलंपिक्स दौड़ने लग जाए, तो क्या जरूरत है पढ़ाई की। और ऐसे ही काफी लोग आपको ऑनलाइन ये भी ज्ञान देंगे कि आपको आपके पैसे कहाँ इन्वेस्ट करने चाहिए। वैसे तो इन्वेस्टमेंट्स में रिस्क हमेशा होता है, पर इसमें कोई रिस्क नहीं है। अगर आप इंटरनेट पे किसी को देखकर अपने पैसे इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उधर कोई चांस वाला फैक्टर नहीं है, आपके पैसे हंड्रेड परसेंट डूबेंगे ही डूबेंगे। आपको इंस्टाग्राम रील्स पे अक्सर ऐसे रील दिखेंगे।
इस क्रिप्टो में करिए इन्वेस्ट अगर आपको चाहिए अनलिमिटेड रिटर्न्स अपने कंप्यूटर डेस्क पे, जहां पे आप नाखून चबाते चबाते अपनी मेहनत की कमाई जलते हुए देखेंगे।
देखो इन दी एंड मैं सिर्फ इतना कहना चाहूंगा कि don't stress yourself too much, be easy on yourself and find a balance between being focused on your goals and not stressing yourself at the same time. अक्सर लोग तुम्हें गिल्ट करने की कोशिश करेंगे, तुम्हें बोलेंगे कि तू ये कर तो तुझे ये मिलेगा, और उसे डॉज करने का मैं आपको एक तरीका सिखा देता हूं जो हमेशा काम करेगा। कोई अगर आपको बोले कि ये कर तुझे ये मिलेगा, तो उससे बस एक सवाल पूछो कि उससे क्या होगा। अगर वो तुम्हें इसका जवाब दे दे कि तुझे इससे ये सब मिलेगा, तो फिर अपना सवाल रिपीट करो कि उससे क्या होगा। हो सकता है कुछ लोगों के साथ आपको ज्यादा बार रिपीट करना पड़े इस सवाल को, पर I can guarantee you कि अगर आप हार ना माने तो आप सामने वाले को दे देंगे एग्जिस्टेंशियल क्राइसिस, जहां पे वो अपने हर लाइफ चॉइस, हर लाइफ प्लान को क्वेश्चन करने लग जाएगा। और ऐसा इंसान जो अपने आप को क्वेश्चन कर रहा हो वो आपको गिल्ट नहीं दे सकता। उन्नीसवें बार ये सवाल सुनने के बाद तो शायद गैरी वी भी बोले कि क्या तो तू ठीक रहा है माँ के जूत, ये हसल वसल बंद कल से। फक। जाने से पहले आप लोगों से एक विनती करना चाहूंगा, please go check out my music, link description में होगा, पिंड कमेंट्स में भी होगा, और अगर वहां भी ना मिले तो मुझे डीएम करो, मैं तुम्हें गा के भेजूंगा। If you are new here, subscribe to my channel. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, comment gang so that I can have kids that are alive one day. ये पिछले वाले मर गए सारे के सारे, मैंने नहीं खिलाया उन्हें कुछ। बाकी स्टे सेफ, टेक केयर, जय हिंद।